मेरे पहरे देश्वासियों नमस्कार कोरोना के इस कालखन में पूरी दुनिया अनेक परिवर्तनों के दौर से गुजर रही है आज जब दोगज की दुरी एक अनिवारिय जरूरत बन गई है तो इसी संकटकाल ने परिवार के सदश्यों को आपस में जोडने और करीब लाने का काम भी किया है लेकिन इतने लंबे समय तक एक साथ रहना कैसे रहना समय कैसे बिताना हर पल खुशिभर कैसे हो तो कई परिवारों को दिखते आई और उसका कारण था कि जो हमारी परंपराएं थे जो परिवार में एक प्रकार से संसकार सरीता के रुप में चलती थी उसकी कमी महसूस हो रही है ऐसा लग रहा है कि बहुत से परिवार हैं जहां से सब कुछ खतम हो चुका है और इसके कारण उस कमी के रहते हुए इस संकट के काल को बिताना भी परिवारों के लिए थोड़ा मुश्किल हो गया और उसमें एक महतोबन बात क्या थी हर परिवार में कोई न कोई बुजूर्क बड़े वेक्ति परिवार के कहानिया सुनाये करते थे और घर में नई प्रेणा नई उर्जा भर देते हैं हमें जरूर एहसास हुआ होगा कि हमारे पूर्वजों ने जो विधाएं बनाई थी वो आज भी कितनी महतोपूर है और जो नहीं होती है तो कितनी कमी महसूस होती है ऐसी ही एक विधा जैसे मैंने कहा कहानी सुनाने की कला स्टोरी टेलिंग साथियों कहानियों का इतियास उतना ही पुराना है जितनी की मानव सभ्यता Where there is a soul, there is a story कहानियां लोगों के रचनात्मत और समवेदन सिल्पक्ष को सामने लाती है उसे प्रगट करती है कहानी की ताकत को महसूस करना हो तो जब कोई मा अपने छोटे बच्चों को सुलाने के लिए एफिर उसा खाना खिलाने के लिए कहानी सुना रही होती है तब द गुमंत ही मेरी जिंदगी थी हर दिन नया गाओं नए लोग नए परिवार लेकिन जब मैं परिवारों में जाता था तो मैं बच्चों से जुरूर बात करता था और कभी के बच्चों को कहता था चलो भई मुझे कोई कहानी सुनाओ तो मैं हरान था बच्चे मुझे कहते नई अंकल कहानी नहीं हम चुटकुला सुनाएंगे और मुझे भी वो यही कहते थे कि अंकल आप हमें चुटकुला सुनाओं यहने उनको कहानी से कोई परिश्य ही नहीं था ज्यादा तर उनकी जिनकी चुटकुलों में समाहित हो गई थी साथियों भारत में कहानी कहने की या कहें किस्सा गोई की एक सम्रुद्ध परंपरा रही है हमें गर्व है कि हम उस देश के वासी है जहां हितोप देश और पंचतंत्र की परंपरा रही है जहां कहानियों में पशुपक्षियों और परियों की कालपनीक दुनिया गड़ी कि बातों को आसान इसे समझाय जा सके हमारी हां कथा की परंपरा रही है यह धार्मिक कहानिया कहने की प्राचिन पद्दती है इसमें कता का अलक्षेवम भी शामिल रहा है हमारी यहां तरह तरह की लोग कताएं प्रचली थैं तमिलनाडु और केरल में कहानी सुनाने की बहु होती आकर्सव सामंजे से होता है भारत में कटपुतली की जीवन परंपरा भी रही है इन दिनों साइंस और साइंस फिक्षन से जूड़ी कहानिया इवं कहानिय कहने की विधा लोगप्रिय हो रही हैं मैं देख रहा हूं कि कई लोग किस्सा गोई की कला को आगे बढ़ाने के के लिए सरानिय पहल कर रहे हैं मुझे गाथा स्टोरी डॉट इन जैसी वेबसाइट के बारे में जानकारी मिली जिसे अमर व्यास बाकी लोगों के साथ मिलकर चलाते हैं अमर व्यास आयम एमदाबाद से एंबीय करने के बाद विदेशों में चले गए फिर वापिस आए इस समय बैंगलोरू में रहते हैं और समय निकार कर कहानियों से जुड़ा इस प्रकार का रोचक कार्य कर रहे हैं कई ऐसे प्रयास भी हैं जो ग्रामीर भारत की कहानियों को खूब प्रचलित कर रहे हैं वाईशाली व्यहवारे देश-पांडे जैसे कई लोग हैं जो इसे मराठी में भी लोगपृय बना रहे हैं चेन्य की स्रीविद्या विर रागवन भी हमारी संस्कृति से जुड़ी कहानियों को प्रचारित प्रसारित करने में जुटी हैं वहीं कथालय और इंडियन स्टोरी टेलिंग नेटवर्प नाम की दो वेबसाइट भी इस शेत्र मे जबर्दस कारिकर रही हैं गीता रामानुजम ने कथालय.org में कहानियों को केंद्रित किया है वहीं इंडियन स्टोरी टेलिंग नेटवर्प के जरिये भी अलग अलग शहरों के स्टोरी टेलर्स का नेटवर्प तयार किया जा रहा है बैंगलूरू में एक विक्रम सीधर ह जो बापू से जुड़ी कहानियों को लेकर भहुत उत्साइथ हैं और भी कई लोग इक्षेतर में काम कर रहे होंगे आप जरूर उनके बारे में सोशल मीडिया पर शेयर करें आज हमारे साथ बैंगलूरू स्टोरी टेलिंग सोसाइटी की बहन अपढ़ना अथ्रे और अन हैं आप मैं ठीक हूँ आप कैसे हैं अपना जी बिलकुल बढ़िया सर जी सबसे पहले मैं बैंगलूर स्टोरी टेलिंग सोसाइटी की ओर से धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे जैसे कलाकवरों को इस मंच पे बुलाया है और बात कर रहे हैं और मैंने सुना है कि आपकी पूरी टीम भी आपके साथ बैठी हुई है जी जी बिलकुल बिलकुल सर तो अच्छा होगा कि आपकी टीम का परिचे करवा दें ताकि मन की बात के जो सुरता है उनको परिचे हो जाए कि आप लोग कैसा बड़ा अभियान चला रहे हैं सर मैं अपरना आत्रेया हूँ मैं दो बच्चों की मा हूँ एक बारती अवायू सेना के अफसर की बीवी हूँ और एक पैशनेट स्टोरी टेलर हूँ सर स्टोरी टेलिंग की शुरवाद 15 सार पहले हुई थी जब मैं सौफ़वेर इंडस्ट्री में काम कर रही थी तब मैं CSR प्रोजेक्स में वॉलंटरी काम करने के लिए जब गई थी तब हजारों बच्चों को कहानियों की माध्यम से शिक्षा देने के मौका मिला और ये कहानी जो मैं बता रही थी वो अपनी दादी मा से सुनी थी लेकिन जब कहानी सुनने वक्त मैं जो कुशी उन बच्चों में देखा मैं क्या बोलूं आपको कितनी मुस्कराहट थी कितनी खुशी थी तो उसी समय मैंने तह किया कि स्टोरी टेलिंग मेरे जीवन का एक लक्षे होगा सर आपकी टीम में और कौन है वहाँ मेरे साथ है शायलेजा संपत नमस्कार सर नमस्ते जी मैं शायलेजा संपत बात कर रही हूँ मैं तो पहले टीचर थी उसके बाद जब मेरे बच्चे बड़े होए तब मैंने थेटर में काम शुरू किया और फाइनली कहानियों को सुनाने में सबसे ज्यादा संत्रुक्त मिला दन्यवाद मेरे साथ साथ साउम्या है नमस्कार सर नमस्ते जी मैं और उसके साथ चर्चे भी करती हूँ यह मेरी लक्षी है healing and transformative storytelling नमस्ते सर नमस्ते जी मेरा नाम अपरना जैशंकर है वैसे तो मेरे सवभाग्या है कि मैं अपनी नाना नानी और दादी के साथ इस देश के विभिन भागों में पढ़ी हूँ इसलिए रामायन पुराणों औ और रात को मिलती थी और बैंगलो स्टोरी टेलिंग ससाइटी जैसी संस्ता है तो मुझे तो स्टोरी टेलर बना ही था मेरे साथ मेरे साथी लावन्या प्रसाथ है नावन्या जै नमस्ते सर् I'm an electrical engineer turned professional storyteller sir I grew up listening to stories from my grandfather I work with senior citizens in my special project called Roots, where I help them document their life stories for their families. एक तो आप सबने जो परिचे दिया अपना, उसमें भी आपकी कला, आपकी कॉम्नुकेशन स्कील और बहुत ही कम सब्दों में बहुत ही बढ़िया ढंग से आपना परिचे करवा है, इसलिए भी मैं आपको बदाई देता हूँ. तैंक यू सेर, तैंक यू. अब जो हमारे स्रोता लोग हैं मन की बात के, उनका भी मन करता होगा कहानी सुनने का. क्या मैं आपको रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, एक तो कहानी सुना है आप लोग? जी बिलकुल ये तो हमारा सौभाग्या है जी. चलिए चलिए सुनते हैं कहानी एक राजा की. राजा का नाम था क्रिश्न देवराय और राज्य का नाम था विजयनगर. अब राजा हमारे थे तो बड़े गुणवान. अगर उनमें कोई खोट बतानी ही था, तो वो था उन कुछ अच्छा वना होगा. और हर दिन उनके बावर्ची उन्हें वही बेजान सब्जियां खिलाते थे. तुराई, लौकी, कदू, टिंडा, उफ. ऐसे ही एक दिन राजा ने खाते खाते घुसे में थाली फेक दिया और अपने बावर्ची को आदेश दिया या तो कल कोई दूसरा स्वादिष्ट सब्जी बनाना या फिर कल मैं तुम्हें सूली बिचारा दूँगा. बावर्ची बिचारा डर गया. अब नई सब्जी के लिए वो कहां जाएं? बावर्ची भागा भागा चला सीधे तेनाली रामा के पास और उसे पूरी कहानी सुनाई. सुनकर तेनाली रामा ने बावर्ची को उपाये दिया. अगले दिन राजा दौपहर के भोजन के लिए आएं और बावर्ची को आवाज दिये. अज कुछ नया स्वादिष्ट बना है या मैं सूली दयार कर दूँ? डरे हुए बावर्ची ने जटबट से थाली सजाया और राजा कि दरा मीथी थी? बावर्ची ने जो भी मसाला भूम के कूट के डाला था सब अच्छे तरह से चड़ी थी. उंगलिया चाटते होए संतुष्ट राजा ने बावर्ची को बलाया और पूछा कि ये कौन सी सब्जी है? इसका नाम क्या है? जैसे सिखाया गया था वैसे ही ब मुकटदारी बैंगन है? प्रभू ठिक आप ही की तरह यही सब्जियों का राजा है और इसलिए बाकी सब्जियों ने बैंगन को मुकट पहनाया. राजा खुश हुए और घोशित किये आज से हम यही मुकटदारी बैंगन खाएंगे और सिर्फ हम ही नहीं हमारी राज्य म सिर्फ बैंगन ही बनेगा और कोई सब्जी नहीं बनेगी राजा और प्रजा दोलों खुश थे यानि पहले पहले तो सब खुश थे कि उन्हें नहीं सब्जी मिली है लेकिन जैसे ही दिन बढ़ते गएं सुर्थ थोड़ा कम होता गया एक घर में बैंगन भरता तो दूसर किया वांगी बात एक ही बैंगन बिचारा कितना रूप धारन करे धीरे धीरे राजा भी तंग आ गये हर दिन वहीं बैंगन और एक दिन ऐसे आया कि राजा ने बावर्ची को बुलाय और खूब डाटा तुमसे किस ने कहा कि बैंगन के सर में मुक्ट है इस राजय में तेनाली रामा ने के पाव पढ़ते हुए कहा कि मंत्री जी धन्यवाद आपने हमारी प्राण बचा ली आपके सुझाओं के वजए से हम कोई भी सब्दी राजा जी को खिला सकते हैं तेनाली रामा हसते हुए कहा वो मंत्री ही क्या जो राजा को खुश ना रख सके और इस बारिक्यों को पकड़ा था मैं समताओं बच्चे बड़े जो भी सुने के कई चीजों को स्मरान रखेंगे बहुत बढ़िया रंग से आपने बताया और विशेश कोइंस ऐसा है कि देश में पोशन महा चल रहा है और आपकी कथा बोजन से जुड़ी हुई है और मैं जुरूर ये जो स्टोरी टेलर्स आप लोग हैं वा और भी लोग हैं हमें किस प्रकार से हमारे देश की नई पीड़ी को हमारे महान महापुरुष महान माताय बहने जो हो गई हैं कथाओं के माद्यम से उनके साथ कैसे जुड़ा जाए हम कथा सास्त्र को और अधिक कै कैसे प्रचारीत करें पप्लर करें और हर घर में अच्छी कथा कहना अच्छी कथा बच्चों को सुनाना यह जाने जीवन की बहुत बड़ी क्रेडिट हो यह वातावन कैसे बनाए उस दिशा में हम सबने मिलकर के काम करना चाहिए लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा धन्यवाद कहानी के द्वारा संसकार सरीता को आगे बढ़ाने वाली इन बहनों को हमने सुना मैं जब उनसे फोन पर बात कर रहा था इतनी लंबी बात थी तो मुझे लगा कि मन की बात के समय की सीमा है तो मेरे उनसे जो बाते हुई है वो सारी बाते मैं मेरे नरेंडर पर अपलोर करूंगा पूरी कथाएं जुरूर वहां सुनिए अभी मन की बात में तो मैंने उसका बहुत छोटा सा आउसी आपके सामने प्रस्तुत किया है मैं जुरूर आपसे आगरह करूंगा परिवार में हर सप्ता आप कहानियों के लिए कोई समय निकालिए और ये भी कर सकते हैं कि परिवार के हर सदस्य को हर सप्ता के लिए एक विशे ताय करें जैसे मानो करूना है, सम्वेदन सिल्ता है, पराक्रम है, त्याग है, शाउर्य है, कोई एक भाव और परिवार के सभी सदसे उस सप्ता एकी विशे पर सब के सब लोग कहानी डूनेंगे और परिवार के सब मिल करके एक एक कहानी कहेंगे आप देखिए परिवार में कितना बड़ा खजाना हो जाएगा रीश्रत का कितना बढ़िया काम हो जाएगा हर किसी को कितना आनन्द आएगा और परिवार में एक नई प्रान नई उर जाएगी उसी प्रकार से हम एक काम और भी कर सकते हैं मैं कथा सुनाने वाले सबसे आगरह करूंगा हम आजहादी के 75 वर्ष मनाने जा रहे हैं क्या हम हमारी कथाओं में पूरे गुलामी के कालखंड के जितनी प्रेरग घटना हैं उनको कथाओं में प्रचारित कर सकते हैं विशेशकर 1857 से 1947 तक हर छोटी मोटी घटना से हम हमारी नई पीड़ी को कथाओं के द्वारा परिचित करा सकते हैं मुझे विश्वास हैं कि आप लोग जुरूर इस काम को करेंगे कहानी कहनी कि ये कला देश में और अधिक मजबूत बने और अधिक प्रचारित हो और सहज बने इसलिए आओ हम सब प्रयास करें मेरे पहरे देश वासियों आईए कहानियों कि दुनिया से अब हम साथ समंदर पार चलते हैं ये आवाद सुनिए नमस्ते भाईयों और भेहनों मेरा नाम से रुडमिल है मैं वेस्ट अफरिका के एक देश माली से हूँ मुझे फेबुरारी मैं भारत में विश्वते सबसे भरे धर्मिक थेवार कूं मिला मैं शामिल होने का अफसर मिला मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा गर्व की बात है मुझे कुम मिला मैं शामिल होकार बहुत अच्छा लगा और भारत के कल्चर को देखे कर बहुत कुछ सीखने को मिला मैं बीदि करना चाहता हूँ कि हम लोगों को एक बार भारत विजित करने का अफसर दिया जाए तके हम और भारत के बड़े मैं सीख सकें नमस्ते है न मजएदार तो ये थे माली के सेदू देंबेले माली भारत से दूर पस्चिम आफरिका का एक बड़ा और लैंड लॉक देश है सेदू देंबेले माली के एक शहर कीटा के एक पब्लिक स्कूल में सिख्षक है वे बच्चों को इंग्लीज मुजीक और पेंटिंग ड्रॉइंग पढ़ाते हैं सिखाते हैं लेकिन उनकी एक और पहचान भी है लोग उन्हें माली के हिंदूस्तान का बाबू कहते हैं और ऐसा कहलाने में बहुत गर्वी की अनुभूती होती हैं प्रतेग रविवार को दो पर बाद वे माली में एक घंटे का रेडियो कारकम प्रस्थूत करते हैं इस कारकम का नाम है इंडियन फ्रिक्वेंसी और बोलिवुड सॉंग्स इसे वे पिछले 23 वर्सों से प्रस्थू बारा में भी अपनी कमेंटरी करते रहें और बड़े नाटकी धंग से करते हैं भारत के प्रती उनके मन में अगात प्रेम है भारत उनके गहरे जुडाव की एक और वज़य ये भी है कि उनका जन्म भी 15 अगस को हुआ था सेदु जी ने दो घंटे का एक और कारकम अब प्रतेक रविवार रात 9 बज़े शुरू किया है इसमें वे बोलीवुड की एक पूरी फिल्म की कहानी फ्रेंच और बंबारा में सुनाते हैं कभी कभी किसी इमोशनल सिन के बारे में बात करते समय वे स्वयम भी और उनके स्रोता भी एक साथ रो पड़ते हैं सेदु जी के पिता ने ही भारतिय संस्कृती से उनकी पहचान करवाई थी उनके पिता सिनेमा थीटर में काम करते थे और वहां भारतिय फिल्में भी दिखाई जाती थी इस पंदरा अगस को उन्होंने हिंदी में एक वीडियो के माध्यम से भारत के लोगों को स्वतंतरता दिवस की सुपकामना ही दी थी आज उनके बच्चे भारत का राश्टगान आसानी से गाते हैं आप ये दोनों वीडियो जरूर देखे और उनके भारत प्रेम को महसूस करें सेदू जी ने जब कुम्ब का दोरा किया था और उस समय बेउस डेलिगेशन का हिस्सा थे जिससे मैं मिला था भारत के लिए उनका इस प्रकार का जुनू, स्ने और प्यार वाकई हम सब के लिए गर्व की बात है मेरे प्यारे देशवास्यों हमारी यहां कहा जाता है जो जमीन से जीतना जुड़ा होता है वो बड़े से बड़े तुफानों में भी उतना ही अडी रहता है कोरोना के इस कठीन समय में हमारा कृशिक छेत्र, हमारा किसान इसका जीवन्त उदारन है संकट के इस काल में भी हमारे देश के कृशिक छेत्र ने फिर अपना दमखम दिखाया है साथियों देश का कुरुशिक शेत्र हमारे किसान हमारे गाउं आत्म निर्भर भारत का आधार है ये मजबूत होंगे तो आत्म निर्भर भारत के निव मजबूत होगी बीते कुछ समय में इन खेत्रों ने खुद को अनेक बंदिसों से आजाद किया है अनेक मिथकों को तोड़ने का प्रयास किया है मुझे कई ऐसे किसानों की चिठ्षिया मिलती है किसान संगठनों से मेरी बात होती है जो बताते हैं कि कैसे खेती में नए ने आयाम जूड रहे हैं कैसे खेती में बरलावा रहा है जो मैंने उनसे सुना है जो मैंने औरों से सुना है मेरा मन करता है आज मन की बात में उन किसा कि कुछ बाते जुरूर आपको बताऊं हार्याना के सोनिपत जिले के हमारे एक किसान भाई रहते हैं उनका नाम है स्रीक कवर्प चवहान उन्होंने बताया है कि कैसे एक समय था जब उन्हें मंडी से बाहर अपने फल और सब्जियां बेचने में बहुत दिक्कत आती थी अगर वो मंडी से बाहर अपने फल और सब्जियां बेचते थे तो कई बार उनके फल, सब्जियों और गाडिया तक जब्त हो जाती थी लेकिन 2014 में फल और सब्जियों को EPMC Act से बाहर कर दिया गया इसका उन्हें और आसपास के साथिक किसानों को बहुत फाइदा हुआ आज गाओं के किसान स्विट कौन और बेबी कौन की खेती करते हैं उनके उत्पाद आज दिल्ली की आजादपूर मंडी, बड़ी रिटेल चेन तता फाइश्टार होटलों में सीधे सप्लाई हो रहे हैं आज गाओं के किसान स्विट कौन और बेबी कौन की खेती से धाई से तीन लाख प्रती एकड सालाना कमाई कर रहे हैं इतना ही नहीं इसी गाओं के साड से अधिक किसान नेट हाउस बना कर पॉली हाउस बना कर टमाटर, खीरा, शिम्ला मीर्च इसकी अलग-अलग वराइटी का उत्पादन करके हर साल प्रती एकड दस से बारा लाख रूपिय तक के कमाई कर रहे हैं जानते हैं इन किसानों के पास क्या अलग है अपने फल सब्जियों को कहीं पर भी किसी को भी बेचने की ताकत है और ये ताकत ही उनकी इस प्रगति का आधार है अब यही ताकत देश के दूसरे किसानों को भी मिली है फल सब्जियों के लिए ही नहीं अपने खेत में वो जो पैदा कर रहे हैं धान गेहूं सरसों गन्ना जो उगा रहे हैं उसको अपनी इच्छा के अनुसार जहां जादा दाम मिले वही पर बेचने की अब उनको आजा जादी मिल गई है साथियों तीन चार सार पहले ही महाराष्ट में फल और सब्जियों को एपी एमसी के दायरे से भार किया गया था इस बडलाव ने कैसे महाराष्ट के फल और सब्जी उगाने वाले किसानों के स्तिति बडली इसका उदान है स्री स्वामी समर्त फार्मर्स प्रोडूशर कंपनी लिमिटेड एक किसानों का समूह है पूने और मुंबे में किसान साप्ताहिक बजार खुद चला रहे हैं इन बाजारों में लगभग सत्तर गाउं के साड़े चार हजार किसानों का उत्पात सीधे बेचा जाता है कोई सभी चौळिया नहीं ग्रामिर युवा सीधे बाजार में खीति और विक्री की प्रक्रिया में शामिल होते हैं इसका सीधा रख किसानों को होता है घाव het के नवज़वान को रोजगार में होता है एक और उदहारण तमिल्स नाड़ों के ठेनी चिले का है यहां पर यह तम किसानों ने मिल करके अपना एक संभू बनाया है बड़ा लचिली विवस्ता है और वह भी 5-6 साल पहले बनाया है इस किसान संभू ने लॉकडाउन के दोरान आसपास के गाउं से सेंक्डो मेट्रिक्टन सब्जियां फलों और केले की खरीदकी और चेन्ने सहर को सब्जी संभू किट दिया आप सोचिए कितने नवजवानों को नोंने रोजगार दिया और मजा यह हैं कि बिचौलियों नहोने के कारण किसान को भी लाब हुआ वह भोगता को भी लाब हुआ ऐसा ही एक लखनो का किसानों का समूव है उन्होंने नाम रखा है इरादा फार्वर प कि बीचोलियों से मुक्ति हो गई और मन चाहे उतने दाम उन्होंने प्राप्त किये साथियों गुजरात में बनास काठा के रामपुरा गाउं में इस्माइल भाई करके किसान है उनकी कहानी भी भहुत दिल्चस्प है इस्माइल भाई खेती करना चाहते थे लेकिन अब जैस ज्यादातर सोच बन गई हैं उनके परिवार को भी लगता था कि इसमाइल भाई ये कैसी बात कर रहे हैं इसमाइल भाई के पिता खेती करते थे लेकिन इसमें उनको अक्सर नुक्सान ही होता था तो पिता जे ने मना भी किया लेकिन परिवार वालों के मना करने के बावजू तुद इस्माइल भाया ने टाय किया कि वो तो खेती ही करेंगे। इस्माइल भाय ने गारटे का सोधा है। वही सोच और स्तिती दोनों को बदल कर दिखाएंगे। उन्होंने खेती शुरू कि लेकिन नए तरीकों से, इनोवैटीव तरीके से, उन्होंने ड्रीप से सिंचाई करके आलू की खेती शुरू की और आज उनके आलू एक पहचान बन गए हैं वो ऐसे आलू उगा रहे हैं जिनकी क्वालिटी भावती अच्छी होती है इस्माइल भाई ये आलू सीधे बड़ी-बड़ी कंपनियों को बेचते हैं बीचोलियों का नामों निशान नहीं और परणाम अच्छा मुनाभा कमा रहे हैं अब तो उन्होंने अपने पीता का सारा करजा भी चुका दिया है और सबसे बड़ी बात जानते हैं इस्माइल भाई आज अपने इलाके के सैकड़ों और किसानों की भी मदद कर रहे हैं उनकी भी जीन की बदल न साथियों आज की तारीक में खेती को हम जितना आधूनिक विकल्प देंगे उतना ही वो आगे भड़ेगी उसमें नए नए तौर तरीक आएंगे नए इनोवेशन जोड़ेंगे मनिपूर के रहने वाली विजय शान्ती एक नए इनोवेशन के चलते खुब चर्चा में हैं उन्होंने कमल की नाल से धागा बनाने का स्टार्ट अप शुरू किया है आज उनके इनोवेशन के चलते कमल की खेती और टेक्स्ट्राइल में एक नया ही रास्ता बन गया है साल पुरानी बात है उन्नीस सो उन्नीस का साल था अंग्रेजी हकुमत ने जलिया वाला बाग में निर्दोष्ट लोगों का कटले आंद किया था इस नरु संहार के बात एक बारा साल का लड़का उस गटना स्थल पर गया वह खुश्मिजाश और चंचल बालक लेकिन उसने जलिया वाला बाग में जो देखा वह उसकी सोच के परे था वह स्तब्द था यह सोच कर कि कोई भी इतना निर्दई कैसे हो सकता है वह मासूम गुस्से की आग में चलने लगा था उसी जलिया वाला बाग में उसने अंग्रेजी शासन के खिराब लड़ने की कश्म खाई ये क्या आपको पता चला कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ? हाँ, मैं शहीद वीर बगत सिंग की बात कर रहा हूँ कल 28 सितंबर को हम शहीद वीर बगत सिंग की जैनती मनाएंगे मैं समस्त देशवासियों के साथ साहस और विर्ता की प्रतिमूर्ती शहीद वीर बगत सिंग को नमन करता हूँ क्या आप कल्पना कर सकते हैं? एक हुकुमत जिसका दुनिया के इतने बड़े हिस्से पर साहसन था इसके बारे में कहां जाता था? कि उनके शाहसन में सूर्य कभी अस्त नहीं होता इतनी ताकतवर हुकुमत एक 23 साल के युवक्त से भैवीत हो गई थी शहीद बगत्सी परावक्रमी होने के साथ साथ विद्वान भी थे, चिंतक थे अपने जीवन की चिंता किये बगेर बगत्सी और उनके क्रांती विर साथियों ने ऐसे साहसिक कारियों को अंजाम दिया जिनका देश की आजादे में बहुत बड़ा योगदान रहा शहीद बीर बगत्सी के जीवन का एक और खुबसरत पहलू यह है कि वे टीम बर्क के महत्वों को बखुबी समझते थे लाला लाच्पात राय के प्रति उनका समर्पन हो या फिर चंतरशेक राजार, सुक्देव, राजगूरू समयत कई क्रांतिकारियों के साथ उनका जुड़ा उनके लिए कभी व्यक्तिगत गवरों महत्वपुन नहीं रहा वे जब तक जीए सिर्फ एक मीशन के लिए जीए और उसी के लिए उन्होंने अपना बलिदान दे दिया वह मीशन था भारत को अन्याय और अंग्रेजी सासन से मुक्ति दिलाना मैंने नमो एप पर हैदराबाद के अजय एस जी का एक कमेंट पड़ा अजय जी लिखते हैं आज के युवां कैसे भगत्सी जैसे बन सकते हैं देखिए हम बगत्सी बन पाएं या नबन पाएं लेकिन बगत्सी जैसा देश प्रेम देश के लिए कुछ कर गुजरने का जज़वा जरूर हम सब के दिलों में हो सहीद बगत्सी को यही हमारी सबसे बड़ी स्रद्धान्जली होगी चार साल पहले लगबग यही समय था जब सर्जिकल स्ट्राइक के दोरान दुनिया ने हमारे जवानों के साहज शौरिया और निर्वित्ता को देखा था हमारे बहदूर सैनिकों का एक ही मकसद और एक ही लक्ष था हर कीमत पर भारत मा के गवरव और सम्मान की रक्षा करना उन्होंने अपनी जिन्दकी की जरा भी परवा नहीं की वे अपने कर्तब्य पत पर आगे बढ़ते गए और हम सबने देखा कि किस प्रकार वे विजय हो करके सामने आए भारत माता का गवरव बढ़ाया मेरे प्यारे देशवासियों आने वाले दिनों में हम देशवासी कई महान लोगों को याद करेंगे जिनका भारत के निर्मान में अमीट योगदान है दो अक्तूबर हम सब के लिए पवित्र और प्रेरक दिवस होता है यह दिन माभारती के दो सपूतों महात्मा गांदी और लालबा दुसास्ति को याद करने का दीन है पुझ्य बापु के विशार और आदर्श आज पहले से कहीं जाता प्रासंगी है महात्मा गांदी का जो आर्थिक चिंतन था अगर उस प्रीट को पकड़ा गया होता समझा गया होता उस रास्ते पर चला गया होता तो आज आत्म निर्भर भारत अभियान की जोरती नहीं पड़ती गांदी जी के आर्थिक चिंतन में भारत की नस नस की समस्ति भारत की खुश्मुत ही पुझ्य बापु का जीवन हमें याद दिलाता है कि हम ये सुनिशित करें कि हमारा हर कार्य ऐसा हो जिससे गरीब से गरीब व्यक्ति का भरहा हो वहीं सात्री जीवन हमें विनम्रता और सा देश देता है ग्यारा अक्तूबर का दिन भी हमारे लिए बहुत ही विशेश होता है इस दिन हम भारत रत्न लोगनाय जैप्रगाजी को उनकी जैनती पर स्मरण करते हैं जेपी ने हमारे लोगतांत्रिक मुल्यों की रक्षा में अग्रणी भूमी का निभाई है हम भारत रत नानाजी देशमुक को भी आद करते हैं जिनकी जैनती भी ग्यारा तारीक को ही है नानाजी देशमुक जैप्रगाज नानाजी के बहुत निकट साथी थे जब जेपी ब्रस्टाचार के खिलाब जंग लड़ है थे तो पटना में उन पर प्रान घातक हमला किया गया था तब नानाजी देशमुक ने वो बार अपने उपर ले लिया था इस हमले में नानाजी को काफी चोट आई थी लेकिन जेपी का जीवन बचाने में वो कामियाब रहे थे इस 12 अक्तूबर को राज माता विजया राजे सिंधिया जी की भी जैनती है उन्होंने अपना पूरा जीवन लोगों की सेवा में समर्पित कर दिया वे एक राजपरिवार से थी उनके बाद संपती शक्ती और दूसरे संसाधनों की कोई कमी नहीं थी लेकिन फिर भी उन्ह उन्होंने अपना जीवन एक मा की तरह वातसल्य भाव से जन सेवा के लिए खपा दिया उनका रदय बहुत उधार था इस 12 अक्तूबर को उनके जन्म श्ताब्दी वर्स के समारों का समापन दिवस होगा और आज जब मैं राज माता जी की बात कर रहा हूं तो मुझे भी एक बहुत ही भाव गटना याद आती है वैसे तो उनके साथ बहुत सालों तक काम करने का मुका मिला कई गटना है लेकिन मेरा मन करता है मैं आज एक गटना का जुरूद जिक्र करूँ कन्या कुमारी से कश्मीर हमें एकता यातरा लेकर के निकले थे डॉक्टर मुर्ली मनो करके क्योंकि दिन फर की ठकान होती थी नाधो करके सोते थे और सुबह की तैयरी कर ले थे करीब दो बज़े होंगे मैं नाधो करके सोने की तैयरी कर रहा था तो दर्वाजा किसे ने खटकडाया मैंने दर्वाजा खोला तो राजमाता साप सामने खड़ी थी कड़ा के ठं दूद पी करके ही सो जाई है हल्दी वाला दूद खुद लेकर जाई और लेकि जब दूसरे दिन मैंने देखा तो वो सिर्फ मुझे नहीं हमारी यात्रा की वबस्ता में जो 30-40 लोग थे उसमें ड्राइवर पी थे और भी कायर करता थे हर एक के कमरे में जाकर खुद ने रा कैसे महान विव्यूतियों ने हमारी धर्ती को अपने त्याग और तपस्या से स्वीचा है आईए हम सम मिल करके एक ऐसे भारत का निर्मान करें जिस पर इन महापूरुशों को गर्व की अनुभूती हो उनके सपनों को अपने संकल्प बनाए मैबे प्यारे देशवासियों कोरोना के इस कालखंड में आपको याद कराऊंगा मास्क अवश्य रखें फेस कवर के बिना बहर न जाएं दोगज की दूरी का नियम आपको भी बचा सकता है आपके परिवार को भी बचा सकता है ये कुछ नियम है इस कोरोना की खिलाब मजबुत साधन है और हम न भूलें जपक दवाई नहीं तब तक डिलाई नहीं आप स्वस्तर हैं आपका परिवार स्वस्तर हैं इसी शुब कामनावों के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार